हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि आपको पता है कि हम ऑलरेडी बहुत से टॉपिक्स जो है वो कवर कर चुके हैं फरवरी महीने के, और एक टॉपिक जो है वो हमारा पेंडिंग रह चुका है, तो उसको भी अब हम कंप्लीट करते हैं और मार्च के महीने के स्टार्ट करेंगे। और ये हमारा लास्ट टॉपिक है इस महीने का, वो है Science & Technology से रिलेटेड। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है। आपको पता है कि Science & Technology की वेटेज जो है वो हर एग्जाम में अब इंक्रीज होती जा रही है। तो अपने ध्यान से हर करंट अफेयर को सुनना है ताकि आप तक जो है वो करंट अफेयर पहुंच सके और आप इसको लंबे समय तक याद रख सकें। लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड करंट अफेयर्स भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट करंट अफेयर्स होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं February महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर, जिसमें टॉपिक हमारा आज का है Science & Technology। और पहला क्वेश्चन है, उस ड्रोन स्टार्टअप कंपनी का नाम बताना है रिसेंटली जिसने इंडिया का पहला ड्रोन बनाया है पैराशूट इंटीग्रेटेड सिस्टम के साथ। मतलब अगर कोई चीज़ भेजनी है तो पैराशूट के जरिए जो है वो भेजी जा सकती है, तो उसमें कोई भी डिफिकल्टी एज सच नहीं आएगी। सेफ और आप कह सकते हो आइटम्स की डिलीवरी जो है वो सही तरीके से की जा सकती है और कोई रिस्क एज सच इसमें नहीं होगा। और ये कंपनी हमारे पास कौन सी है? एमिनेंट एयर प्राइवेट लिमिटेड। तो आंसर क्या होगा इसका? एक होगा। तो ये एक दिल्ली बेस्ड कंपनी है, एक स्टार्टअप है जो कि इंडिया का पहला ऐसा ड्रोन बनाती है जो कि पैराशूट इंटीग्रेटेड सिस्टम के साथ लैस है और इसके अंदर जो है वो एक डेमो भी करके दिखाया गया कि किस तरह से ये ड्रोन जो है वो चीज़ों की डिलीवरी कर सकता है पैराशूट के जरिए। पैंतीस केजी लगभग इसका जो है वो वेट होगा और साठ किलोमीटर, साठ किलोमीटर जो है वो साठ मिनट में ये ट्रेवल कर सकता है। ये ड्रोन इतना लोड जो है वो ले सकता है, पैंतीस केजी तक का लोड जो है वो ले सकता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Electronics and radar development establishment lab ने जो है वो रिसेंटली एक अनफर्लेबल रिफ्लेक्टर एंटीना तैयार किया है स्पेस रडार के लिए। मतलब रडार्स को जो है वो किसी तरह से सिग्नल्स को कैच करने के लिए इस रिफ्लेक्टर एंटीना का जो है वो डेवलपमेंट किया है, इसको तैयार किया है। क्या आप बता सकते हो कि electronics radar development establishment lab जो है वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की है? ये डीआरडीओ की है। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। और इसका बहुत बड़ा रोल है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में भी और मिलिट्री के अंदर भी, क्योंकि ये स्पेस रडार्स को डिटेक्ट कर सकता है, उसको चेक कर सकता है, उसको मॉनिटर कर सकता है। तो इसलिए ये आपने सिंपली याद रखना है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इसको बनाया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। दो हज़ार तेईस में यूनाइटेड स्टेट बेस्ड एक कंपनी है जनरल एटॉमिक्स एरोनॉटिकल सिस्टम, उसने अपने प्रोजेक्ट्स को जो है वो स्टार्ट किया है इंडिया में कौन सी फील्ड के अंदर, और ये फील्ड हमारे पास है सेमीकंडक्टर को लेके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेके, ड्रोन्स को लेके। आंसर क्या होगा? एक दो तीन। तो जनरल एटॉमिक्स एरोनॉटिकल सिस्टम जिसको हम बोलते हैं G A general atomic A S I aeronautical system, जो कि एक major energy and defence corporation company है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, उन्होंने तीन इंडिया के अंदर प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट किए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ड्रोन और साथ ही साथ सेमीकंडक्टर्स को लेके।
और ये इंडिया यूएस का इनिशिएटिव है क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजी, जिसको आईसीईटी बोला जाता है। तो उसके अंदर ये कदम जो है वो इंडिया और यूएस पहले ही रख चुका है, अब उसी को लेके आगे बढ़ा जा रहा है। तो आपने याद रखना है सेमीकंडक्टर्स के साथ ये पार्टनरशिप हुई है। ये specially general atomics aeronautical system ने पार्टनरशिप जो की है सेमीकंडक्टर्स के लिए, ये कंपनी है थ्री आर डी आई टेक, उसके साथ ये टाई अप किया है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के लिए इन्होंने 114 एआई कंपनी के साथ टाई अप किया है। और साथ ही साथ इन्होंने एरोनॉटिकल के लिए, या आप कह सकते हो कि इन्होंने ड्रोन्स के लिए जो है वो स्पेशली टाई अप किया है भारत फॉर्ज लिमिटेड के साथ, जो कि इंडिया की one of the leading forging company है। ये एरो स्ट्रक्चर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जानी जाती है। तो ये टाई अप्स इन्होंने किए हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। जनवरी 2023 में the dash meeting US India civil space joint working group की हुई इंडिया और यूएस के बीच में, ताकि अर्थ और स्पेस साइंस के अंदर दोनों कंट्रीज जो हैं वो एक तरह से अच्छे से जो है वो टाई अप कर सकें और ह्यूमन स्पेस एक्सप्लोरेशन के ऊपर काम कर सकें। तो दोनों कंट्रीज ने पहले भी ये मीटिंग्स कई बार की हैं, अब ये आठवीं मीटिंग थी। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। और अर्थ और स्पेस साइंस के ऊपर इन्होंने काम करने के बारे में सोचा है, ह्यूमन स्पेस एक्सप्लोरेशन के बारे में कहा है कि हम किस तरह से एस्ट्रोनॉट्स जो हैं वो स्पेस में भेज सकते हैं, तो दोनों एक दूसरे की सहायता जो है वो इसमें करेंगे। तो इसमें सेफ्टी, स्पेसक्राफ्ट्स के बारे में, स्पेस का सिचुएशनल अवेयरनेस प्रोग्राम जो होता है, कौन सी पॉलिसीज बनानी है स्पेस के लिए, वो आपस में डिस्कस करके बनाएंगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है रिसेंटली जिसने लॉन्च किया है एक बैच ऑफ 53 इंटरनेट सैटेलाइट स्टारलिंक का और उसको भेजा है ऑर्बिट में फैल्कन 9 रॉकेट से, और ये Kennedy Space Center Florida United States of America से लॉन्च किया गया। तो तिरपन इंटरनेट सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है स्टारलिंक की, और ये स्पेशली लॉन्च किया है स्पेस एक्स ने। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो पहले भी जो है वो कई स्टार लिंक्स की जो सैटेलाइट जा चुकी हैं, मतलब आप कह सकते हो लगभग अट्ठतीस सौ, थर्टी एट हंड्रेड के आसपास स्टारलिंक की सैटेलाइट जो हैं वो स्पेस एक्स के द्वारा जो है वो टिल डेट लॉन्च की जा चुकी हैं और सारी की सारी फैल्कन 9 रॉकेट के थ्रू ही जो है वो लॉन्च की गई हैं। ये इंटरनेट कनेक्टिविटी स्पीड को इंक्रीज करने के लिए बेसिकली किया जा रहा है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंपनी है रिसेंटली जिसने कोलैबोरेशन किया है नासा के साथ, national aeronautics and space administration के साथ, ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड मॉडल्स का निर्माण किया जा सके, ताकि साइंटिफिक नॉलेज अर्थ के लिए हम इकट्ठी कर सकें और पूरे वर्ल्ड की हेल्प कर सके कि किस तरह से एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं। और ये ऑर्गेनाइजेशन है आईबीएम। आंसर क्या होगा इसका? तीन, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कॉरपोरेशन। तो नासा, और आईबीएम का ये टाई अप है। आईबीएम का हेडक्वार्टर जो है वो New York United States of America में है। दोनों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड मॉडल्स बनाने का निर्माण किया है ताकि हम साइंटिफिक नॉलेज जो है वो इकट्ठी कर सकें पृथ्वी के बारे में और पूरे वर्ल्ड को ये बता सकें कि किस तरह से एनवायरनमेंट चेंजिंग के अंदर जो है वो हम टेक्नोलॉजी की मदद से चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। तो नासा और आईबीएम जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल जो है वो क्रिएट करेंगे, जिसके अंदर रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी होगी, उसका डाटा होगा और ऐसी एप्लीकेशंस बनाई जाएंगी जिसको लेके हम क्लाइमेट चेंज या एनवायरनमेंट चेंज के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अनाउंस किया कि नासा और इसरो का जो ज्वाइंट जो ज्वाइंट मिशन है जिसको बोला गया है निसार, एन से मतलब है नासा, आई से इसरो, एस का मतलब है सिंथेटिक अपर्चर रडार। ये आपने याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसको लॉन्च किया जाएगा श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से और ये फर्स्ट क्वार्टर में लॉन्च कर दिया जाएगा कौन से साल के, 2024 के। तो आंसर क्या होगा इसका, दो होगा। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने निसार मिशन को जो है वो लॉन्च करने का फैसला कर लिया है और ये फर्स्ट क्वार्टर जो 2024 का होगा, आप कह सकते हो कि फाइनेंशियल ईयर का जो फर्स्ट क्वार्टर होगा, मतलब अप्रैल से लेकर जून के बीच में इसको जो है वो लॉन्च किया जाएगा और इसके ऑपरेशन जो है वो 90 दिन पहले जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे ताकि कोई भी तरह की प्रॉब्लम जो है बेसिकली ना हो। तो आपने याद रखना है निसार मिशन जो है वो इंडिया और यूएसए का एक कोलैबोरेटिव मिशन है और ये पूरी पूरे ग्लोब को बेसिकली इस मिशन के अंदर जो है वो मैपिंग की जाएगी और 12 दिन के अंदर ये मैपिंग जो है वो पूरी की पूरे ग्लोब की की जाएगी इस निसार मिशन के तहत। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Indian high temperature reactor and Indian molten salt breeder reactor जो कि थोरियम टेक्नोलॉजी से चलने वाले हैं और the noted thorium technologies of dash can deliver clean energy, hydrogen and play major role in India's green energy transition. तो ये इंडियन हाई टेम्परेचर रिएक्टर और Indian molten salt breeder reactor जो कि थोरियम से चलने वाली टेक्नोलॉजी है, ये basically Bhabha atomic research centre की तरफ से चलाई जाएंगी और ये क्लीन एनर्जी हाइड्रोजन हमें प्रदान करेगी। और इंडिया का जो ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन मिशन है जो चल रहा है कि हमने ग्रीन एनर्जी के थ्रू काम करना है, वो जो है वो पूरा हो सकता है। तो इसका मतलब है कि कोल की जगह पे अब हम थोरियम का यूज करके इसको हम यूज करेंगे, इन रिएक्टर्स को चलाएंगे जिससे एनर्जी प्रोड्यूस होगी। तो बात जो है वो कई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहा है, थोरियम के ऊपर काम कर रहा है, जिसके कारण हम हाई टेम्परेचर रिएक्टर और मोल्टन सॉल्ट ब्रीडर रिएक्टर में थोरियम का यूज करके हाइड्रोजन और क्लीन एनर्जी को पैदा कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है रिसेंटली जिसने अनाउंस किया है कि वो यूपीटर आईसी मून एक्सप्लोरर, जिसको जूस मिशन का नाम दिया गया है, जूस मिशन लॉन्च करेगा अप्रैल 2023 में ताकि यूपीटर को एक्सप्लोर किया जा सके और तीन लार्जेस्ट नेचुरल सैटेलाइट जो यूपीटर के हैं उसको हम जान सकें। आपने याद रखना है ये जूस जो मिशन है ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का है, ये है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का Jupiter icy moon explorer mission, जिसका मेन मकसद है यूपीटर को जानना और उसके तीन नेचुरल सैटेलाइट कौन कौन से हैं, गैनीमेड है, कैलिस्टो है और साथ में यूरोपा है। ये याद रखना, आपको पूछा जा सकता है यूरोपा किसका सैटेलाइट है, कैलिस्टो किसका है, गैनीमेड किसका है। गैनीमेड तो सबसे बड़ा है तो आपको याद रहेगा। और ये अप्रैल 2023 में इसको लॉन्च किया गया है एरियन 5 व्हीकल की तरफ से। एरियन 5 जो कि लॉन्चिंग व्हीकल है और इसको लॉन्च किया गया है फ्रेंच ग्यूनिया से, साउथ अमेरिका से। और जूस मिशन जो है वो डिटेल्ड ऑब्जर्वेशन जो है वो लेके आएगा इस गैस से बने हुए प्लैनेट का, यूपिटर का। इसमें जो बड़े बड़े ओशंस हैं, जो इसके मून्स हैं, गैनीमेड हो गया, कैलिस्टो हो गया, यूरोपा हो गया, रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी है, जियो फिजिकल जो फीचर्स हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे इकट्ठी करके लेके आएगा। और जूस मिशन को यूरोपियन स्पेस एजेंसी की तरफ से जो है वो लॉन्च किया गया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। एस्ट्रोनॉमर्स ने 12 नए यूपिटर मून्स को जो है वो डिस्कवर किया है फरवरी के अंदर। अभी हम यूपिटर के तीन सबसे बड़े नेचुरल सैटेलाइट्स की बात कर रहे थे, मून्स की बात कर रहे थे। अब यहाँ पे 12 नए सैटेलाइट्स जो है वो ढूंढे गए हैं। अब टोटल नंबर यूपिटर का कितना हो गया है नेचुरल सैटेलाइट्स का, तो याद रखना है 92 है ये नंबर, तो आंसर क्या होगा इसका, तीन होगा। पहले 80 थे, 12 और ऐड हो गए हैं तो कितने हो गए हैं, 92। और सबसे ज़्यादा मून जो है वो अब किसके हो गए हैं, यूपिटर के हो गए हैं। इससे पहले सैटर्न जो है वो आगे था, सैटर्न के 83 कंफर्म्ड मून्स थे, अब 92 हो गए हैं किसके, यूपिटर के। इस चीज़ को आपने सिंपली याद रखना है, ये क्वेश्चन आपको वैसे भी स्टैटिक तौर पे जो है वो काम आ सकता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का नाम बताना है जिसने एक एमओयू साइन किया है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ, ताकि वो एक्सटेंडेड रियलिटी के ऊपर काम कर सकें, उसके ऊपर इनोवेशन कर सके, ताकि Indian human space flight programme को आसानी हो सके। तो Indian human space flight programme मतलब एस्ट्रोनॉट्स जो स्पेस में जाते हैं उसके लिए हम एक्सटेंडेड रियलिटी एप्लीकेशन डेवलप कर सकें, और ये एक्सपर्टीज ली जाएगी आईआईटी मद्रास की। तो आंसर क्या होगा इसका, चार होगा। तो आईआईटी मद्रास और इसरो के बीच में ये टाई अप हुआ है ताकि Indian human space flight programme को हम बेहतर कर सकें एक्सटेंडेड रियलिटी की मदद से। तो आईआईटी मद्रास एक ऐसा ट्रेनिंग मॉड्यूल डेवलप करेगी जिसमें इंडियन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम जो है वो ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी या मिक्स्ड रियलिटी का यूज करके जो है वो ट्रेनिंग ले सकता है। तो आईआईटी मद्रास की एक्सपर्टीज ली जाएगी, इसरो जो है वो उसमें अपना योगदान देगा कि किस तरह से स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम जो है वो आगे बढ़ाए जाएंगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में Indian navy light combat aircraft LCA and MiG 29 के फाइटर एयरक्राफ्ट जो है वो उसने अपनी पहली लैंडिंग जो है वो की है और टेक ऑफ किया है। और ये कौन से इंडियन नेवल शिप पे उन्होंने ये परीक्षण किया है? ये है आईएनएस विक्रांत। आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। तो इंडियन नेवी का लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट और मिग 29 के फाइटर एयरक्राफ्ट, इन्होंने पहली लैंडिंग और टेक ऑफ जो है वो किया है आईएनएस विक्रांत पे, जो कि इंडिया का first indigenous, first indigenous aircraft carrier है, जो कि इंडिया में ही तैयार किया गया है। और ये एलसीए की लैंडिंग जो है वो स्पेशली इंडियन नेवी के पायलट्स के द्वारा जो है वो की गई है। और मिग 29 जो है वो फाइटर एयरक्राफ्ट है आईएनएस विक्रांत के ऊपर उन्होंने लैंडिंग की। और आईएनएस विक्रांत को प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है वो उसको उद्घाटन किया था 2 सितंबर 2022 को, और इसमें लगभग 20,000 करोड़ रुपए का खर्चा आया था। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया था। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। वो कंपनी कौन सी है जिसने रिसेंटली इंडिया का पहला ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम बनाया है ड्रोन्स के जरिए? ड्रोन्स को अगर आप ध्यान से देखें तो ड्रोन्स जो है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं, तो उसके लिए ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो बनाया गया है। ये बनाया है sky air mobility private limited ने। आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। और इस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम का नाम रखा गया है स्काई यूटीएम, स्काई यूटीएम। और स्काई यूटीएम को लॉन्च किया गया नितिन गडकरी जी की प्रेजेंस में, जो कि union minister road transport and highways हैं। ये ड्रोन्स का पूरा रूट जो है वो प्लान करेगा, तो जो फ्लाइट्स हैं उसको प्लान करेगा, असेस करेगा कि कहीं पे कोई रिस्क तो नहीं है अगर ड्रोन इस रूट के ऊपर जा रहा है। तो ये सारी ट्रैफिक मैनेजमेंट जो है वो इस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम जिसका नाम है स्काई यूटीएम उसकी तरफ से किया जाएगा। और ये sky air mobility private limited की तरफ से बनाया गया है, जो कि एक गुड़गांव या गुरुग्राम बेस्ड या हरियाणा बेस्ड एक स्टार्टअप कंपनी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which of the following satellite is or are launched successfully by the Indian Space Research Organization on the second edition of the small satellite launch vehicle from Satish Dhawan Space Center? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर से कौन सी सैटेलाइट को रिसेंटली लॉन्च किया है इसरो की तरफ से, क्योंकि अभी स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का सेकंड एडिशन चल रहा है और ये सैटेलाइट लॉन्च की गई है। एक तो आज़ादी सैटेलाइट 2, एक इसरो का अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 7 नंबर का ईओएस 7 और एक जेनस 1। तो आंसर क्या होगा? ऑल 1 2 3। तो याद रखना आपने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फर्स्ट लॉन्च पैड जो सतीश धवन स्पेस सेंटर का है वहां से इसको लॉन्च किया गया और इन तीनों सैटेलाइट्स का जो वेट था वो 175 किलो के आसपास था। और ये स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो है वो सिक्स्थ लॉन्च व्हीकल है जो डिजाइन और डेवलप किया है इसरो की तरफ से और इसको 56 करोड़ की लागत से तैयार किया गया। और ये 500 केजी के सैटेलाइट्स को लॉन्च कर सकता है लो अर्थ ऑर्बिट तक। तो ये इंपॉर्टेंट है। और ये जो सैटेलाइट्स हैं बेसिकली ये स्कूल स्टूडेंट्स हो गए, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हो गए या इसरो की मदद से तैयार किए गए हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
फरवरी 2023 में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और इंडियन इंडियन नेवी ने कोई इनिशियली रिकवरी ट्रायल्स किए हैं क्रू मॉड्यूल के, और वो वाटर सर्वाइवल टेस्ट फैसिलिटी में किए हैं कोची केरला में, कौन से मिशन के लिए, और ये किए हैं स्पेशली गगनयान मिशन के लिए। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो क्रू मॉड्यूल रिकवरी मॉडल ये यूज किया जाता है ट्रायल्स के लिए, जो कि सिमुलेट करता है मास को, सेंटर ऑफ ग्रेविटी को और डिमेंशंस को, और एग्जैक्टली एक्चुअल क्रू मॉड्यूल के तरह जो है वो काम करता है। और इसरो की अगर माने तो गगनयान प्रोजेक्ट जो है वो डेमोन्स्ट्रेट किया गया है ताकि जो ह्यूमन स्पेस फ्लाइट होगा वो तीन क्रू मेंबर्स को जो है वो 400 किलोमीटर ऑर्बिट पे भेजेगा तीन दिन के मिशन के लिए, और सेफली उसको जो है वो इंडियन सी वाटर में लैंड करना है। तो उसके ट्रायल्स किए गए हैं कि भाई वाटर सर्वाइवल टेस्ट जो है वो सही भी हो रहा है या नहीं, हमारे तीन एस्ट्रोनॉट्स खतरे में तो नहीं है। तो ये सारी चीजें जो है बेसिकली चेक की गई हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है खनन प्रहारी, और ये एक वेब एप्लीकेशन लॉन्च की गई है coal mine surveillance and management system, ताकि इलीगल माइनिंग खत्म हो सके। कौन सा इंस्टीट्यूट या मिनिस्ट्री है रिसेंटली जिसने इस C M S M S coal mining surveillance and management system को बनाया है मिनिस्ट्री ऑफ कोल की मदद से? और ये हमारे पास इंस्टीट्यूट कौन सा है? ये इंस्टीट्यूट है ministry of electronics and information technology और Bhaskaracharya institute of space application and geo informatics. तो आंसर क्या होगा इसका? बोथ वन एंड टू। तो एक तो कोल के लिए मोबाइल एप्लीकेशन खनन प्रहारी, और एक बनाई है वेब एप्लीकेशन जिसका नाम है coal mine surveillance and management system. और ऐप के अंदर सारी रिपोर्ट आएंगी। चार सौ बासठ केसेस जो हैं वो जनवरी तक जो है वो आ भी चुके हैं, जिसके अंदर ये पता लगता है कि कहाँ पे कोल माइनिंग हो रही है, कितना कोल जो है वो उसमें से निकाला जा रहा है, कितनी मैनेजमेंट जो है वो उसमें काम कर रही है। तो सारी चीज़ें जो है वहाँ पे पता लग जाएंगी। मतलब कोल माइनिंग साइट्स की जो एक्टिविटीज़ हैं वो सारी की सारी ट्रेस हो सकती हैं, सिग्नल जो है वो वहाँ से मिलेंगे, उसके अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे ट्रेसिंग जो है वो की जाएगी, सर्वेलेंस जो है वो की जाएगी। तो ये आपने याद रखना है, सिंपल क्वेश्चन है, नाम याद रखना है, खनन प्रहारी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस कंपनी का नाम बताना है जिसने रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है स्नैपड्रैगन सैटेलाइट। वर्ल्ड का फर्स्ट सैटेलाइट है जो कि two way capable messaging solution का प्रोवाइड करता है प्रीमियम स्मार्टफोन्स के लिए। मतलब दो स्मार्टफोन जो है वो सैटेलाइट के जरिए जो है वो मैसेजिंग कर सकते हैं। तो उसका एक ट्रायल जो है वो किया गया है, ये क्वालकॉम टेक्नोलॉजीज की तरफ से किया गया है। तो आंसर क्या होगा इसका? सेकंड होगा। तो जो प्रीमियम स्मार्टफोन्स हैं वो दो स्मार्टफोन जो हैं वो एक दूसरे से मैसेज पे बात कर सकते हैं सैटेलाइट के जरिए। तो ये स्पेशली जो किया गया है वो नोएडा यूएसए से किया गया है। पाँच से लेकर आठ जनवरी के बीच में ये सारे स्नैपड्रैगन सैटेलाइट जो आप कह सकते हो चैट्स हैं ये करके देखी गई हैं और ये बहुत ही सक्सेसफुल रही हैं।
और स्नैपड्रैगन सैटेलाइट डेवलप की गई हैं इरीडियम की मदद से। इरीडियम जो कि next generation premium Android smartphone जो है वो उससे बनेंगे और भी कई गैजेट जो है वो इससे बनेंगे ताकि इमरजेंसी में मैसेज जो है वो किए जा सकते हैं, रूरल एरिया में किए जा सकते हैं, ऑफ शोर में किए जा सकते हैं। पानी में बीच में फंसे हुए हो, वहाँ पे नेटवर्क नहीं आता तो सैटेलाइट के जरिए जो है वो मैसेज पहुंचाए जा सकते हैं। तो उस टाइम पीरियड पे ये काम आ सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इंडियन आर्मी ने रिसेंटली एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है किसके साथ? इसरो पे, ताकि हम, हम जो है वो नीच टेक्नोलॉजी का निर्माण कर सकें। तो जो नीश टेक्नोलॉजी है बेसिकली ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है, मतलब इसमें हम जो है वो इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रख के अलग-अलग तरह की टेक्नोलॉजी का निर्माण करेंगे। और एक तो इसमें जो है वो इंडियन आर्मी है और एक इसरो का पार्ट है, और वो इसरो का पार्ट है advance data processing research institute, जो कि इस तरह की टेक्नोलॉजी का निर्माण करेगा जिसमें इंडियन आर्मी को जो है वो सहायता मिलेगी, उनकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग टेक्नोलॉजी का विकास किया जाएगा। तो जो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस का ये पार्ट है advance data processing research institute, ये रियल टाइम सिचुएशन अवेयरनेस के अकॉर्डिंग जो है वो टेक्नोलॉजी का निर्माण करेगा ताकि इंडियन आर्मी को हम और सशक्त बना सकें, और सेफ बना सकें, और बेहतर बना सकें। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, लेकिन आपने याद रखना है ये advance data processing research institute Secunderabad में स्थित है, सिकंदराबाद तेलंगाना में स्थित है। और ये सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो है वो अनुराग शुक्ला हैं, लेकिन ये नाम याद करने की जरूरत नहीं, सिर्फ जगह याद रखें। Drone startup Garuda aerospace private limited ने रिसेंटली एक solar power unmanned unmanned reconnaissance J glider जो है वो लॉन्च किया है एरो इंडिया 2023 में। और इसका नाम क्या है? इसका नाम यहाँ पे है सूरज। आंसर क्या होगा? चार होगा। तो ये ड्रोन स्टार्टअप कंपनी है गरुड़ा एरोस्पेस, इन्होंने सूरज नाम से एक solar powered unmanned reconnaissance J glider launch किया एरो इंडिया 2023 में। और आपने याद रखना है एरो इंडिया 2023 जो है वो कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था बेंगलुरु के अंदर 13 से लेकर 17 फरवरी के अंदर। और सूरज जो है वो एक intelligence, surveillance and reconnaissance high altitude drone है, और आप कह सकते हो कि ये पूरा सर्वेलेंस रखने के लिए इस ड्रोन का निर्माण जो है वो किया गया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंपनी है रिसेंटली जिसने लेक्सी नाम का, लेक्सी नाम का इंडिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट बनाया है, जिसको open artificial intelligence chatbot GPT के साथ जो है वो लॉन्च किया गया है, जो कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर प्रोग्राम है। तो आपने याद रखना है इंडिया का पहला artificial intelligence chatbot, most important question में इसको शामिल कर लें। इसका नाम है लेक्सी और इसको स्पेशली बनाया किसने है? वेलोसिटी ने।
तो वेलोसिटी जो कि एक home grown financial technological firm है, उसने फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट का निर्माण किया है। चैट जीपीटी के साथ इसको इंटीग्रेट किया गया है ताकि हर तरह का सोल्यूशन ये चैटबॉट प्रोवाइड कर सके। इसमें लेटेस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज किया गया, कई तरह के टूल्स इसमें यूज किए गए हैं और इन टूल्स का नाम क्या रखा गया है, वेलोसिटी एनालिटिक्स, और वेलोसिटी इनसाइट के नाम से भी इसको जाना जाता है। और कंपनी ने बेहतर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज करके हर तरह की सोल्यूशन, चाहे वो बिजनेस के लिए हो, चाहे वो एंटरप्रेन्योर्स हो, चाहे वो स्टार्टअप्स हो, उनके लिए स्पेशली इसको तैयार किया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने M passport mobile police application का निर्माण किया है। एम पासपोर्ट पुलिस एप्लीकेशन, और ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने किसके लिए किया है? ताकि फास्ट ट्रैक हो सके पासपोर्ट वेरिफिकेशन प्रोसेस। आंसर क्या होगा? तीन होगा। तो एम पासपोर्ट पुलिस एप्लीकेशन जो है वो आपके पासपोर्ट इशू को और भी ज्यादा फास्ट कर देगा। मतलब उसमें अपडेट होता रहेगा कि आपकी पुलिस वेरिफिकेशन कहाँ तक पहुंच गई है, पासपोर्ट जो है वो बेसिकली कहाँ तक पहुंच गया है, मतलब कहाँ तक प्रोसेस हो चुका है। तो अब पंद्रह दिन लगते थे, लेकिन वो कहते हैं कि अब इस एप्लीकेशन की मदद से पांच दिन के अंदर अंदर ही आपका जो पासपोर्ट जो है वो पूरा वेरीफाई कर लिया जाएगा और आप तक डिलीवर जो है वो कर दिया जाएगा। तो पुलिस वेरिफिकेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, जिसके कारण उसको कम करने की कोशिश की जा रही है और इसके जरिए जो है वो एम पासपोर्ट पुलिस एप्लीकेशन के जरिए आपका पासपोर्ट जो है वो जल्दी ट्रैक हो सकता है, जल्दी आपके पास जो है वो सारी चीज़ें पहुंच सकती हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का मिशन जो कि रिसेंटली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कंपेटिबिलिटी टेस्ट से गुजरा है, U R Rao satellite centre Bengaluru Karnataka में, उस इसरो के मिशन का आपने नाम बताना है और ये है चंद्रयान थ्री। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो रिसेंटली टेस्टिंग की गई है इसकी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस टेस्टिंग की गई है और ये इंडिया का थर्ड मून मिशन है, थर्ड मून मिशन है जो लॉन्च किया जाएगा चंद्रयान थ्री। और ये G S L V geosynchronous vehicle जो हमारे पास है एम के थ्री, उससे लॉन्च किया जाएगा, सतीश धवन सेंटर से लॉन्च किया जाएगा और ये जून 2023 में लॉन्च किया जाएगा। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में इंडिया का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट जो है वो स्कूल स्टूडेंट्स के द्वारा बनाया गया। कई स्टेट्स के स्कूल स्टूडेंट्स इसमें आगे आए क्योंकि ये एक प्रोग्राम था doctor APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission, उसके जरिए जो है इस फर्स्ट हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट का निर्माण किया गया। कौन से गांव से तमिलनाडु के इस हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया गया है? और ये है हमारे पास पत्तीपुलम। आंसर क्या होगा इसका? एक होगा। पत्तीपुलम जो है वो एक गांव है तमिलनाडु का, वहां से इसको लॉन्च किया गया है। टॉप हंड्रेड स्टूडेंट्स थे जो कि अलग-अलग स्टेट से आए थे, जिन्होंने इस सैटेलाइट का निर्माण किया है, डिजाइन किया है, उसको डेवलप किया है और ये 150 पिको सैटेलाइट रिसर्च एक्सपेरिमेंट क्यूब से बनाया गया है, जो कि अलग-अलग पेलोड के हैं। और ये doctor APJ Abdul Kalam space research payload cube challenge था 2021 में। अब इसका नाम जो है वो व्हीकल मिशन 2023 रखा गया है। उसके तहत जो है वो टोटल तेरह बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसमें से टॉप 100 स्टूडेंट्स ने इसको मिलकर बनाया है और इसको आगे बढ़ाया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फरवरी 2023 में इंडिया का first ever indigenous automatic train supervision system IATS was launched for operations on the Delhi Metro first corridor red line. Dash along with the Delhi Metro Rail Corporation developed this IATS. और ये इंपॉर्टेंट है, ये है indigenous automatic train supervision system. ये पहले हम बाहर से मंगवाते हैं, उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, फिर यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं, कल को कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाए फिर बाहर से एक्सपर्टीज लेनी पड़ती है। लेकिन अब हमने क्या किया, इसको इंडिया में बना लिया ऑटोमेटिक ट्रेन सुपरविजन सिस्टम, जिससे लाइक ट्रेन का मुड़ना, ट्रैक चेंज करना, ये सब कुछ मेट्रो के लिए जो है वो आसान कर देगा। और ये किसके साथ मिलके जो है वो इंडिया ने इसको बनाया है, ये बीईएल के साथ मिलके बनाया है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ मिलके इसको बनाया गया है। तो डीएमआरसी तो इसमें हो गई, दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन, तो उन्होंने इसको जो है वो बनाने में हेल्प की है। लेकिन ये ज्वाइंट टीम थी डीएमआरसी और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की, तो make in India Atmanirbhar Bharat initiative के through metro rail transit system का निर्माण किया गया है। और इवन डीएमआरसी ने इंडिया का first virtual first virtual shopping app भी रिसेंटली रिलीज किया है, और वो शॉपिंग एप्लीकेशन मेट्रो के लिए रिलीज किया जिसका नाम है मोमेंटम। याद रखना आपने, मोमेंटम 2.0, जो कि जितने भी यूजर्स हैं वो सर्विसेज को जो है वो अवेल कर सकते हैं, वो शॉपिंग कर सकते हैं वर्चुअल माध्यम से। तो जितने भी यूजर्स हैं वो कई तरह की परचेजेज जो हैं वो यहाँ से अवेल कर सकते हैं। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट में शामिल कर लें। कौन सी कंपनी रिसेंटली एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करती है Rolls Royce Marine North America के साथ, ताकि हम नीश नवल प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी का निर्माण कर सकें और कई प्रोडक्ट बना सकें इंडियन नेवी के लिए। पहले हमने जब एक क्वेश्चन में बात की थी, यहाँ पे एक क्वेश्चन था हमारे पास जो कि इसी तरह की टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहा था, ये इंडियन आर्मी के लिए बात हो रही थी और यहाँ पे भी कई तरह की टेक्नोलॉजी बनाई गई थी इंडियन आर्मी के लिए। लेकिन अब जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं इंडियन नेवी के लिए, और ये कंपनी हमारे पास कौन सी है, कल्याणी स्ट्रेटेजिक सिस्टम लिमिटेड, जिसने टाई अप किया है Rolls Royce Marine North America के साथ, ताकि हम नवल प्रपल्शन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर सकें और भी कई प्रोडक्ट बना सकें इंडियन नेवी के लिए, ताकि एक तो लोकल सप्लाई चेन जो है वो बेहतर हो सके, ट्रेड जो है वो आसान हो सके और कई तरह के हम प्रपल्शन सिस्टम बना सके जो कि इंडियन नेवी अपने शिप्स के अंदर जो है वो यूज़ करेगी। तो हम जो है वो इंडियन नेवी को बेहतर बनाना चाहते हैं और इंडियन मार्केट जो है वो और बेहतर बनाना चाहते हैं इंडियन नेवी के लिए। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
उस कंपनी का नाम बताना है रिसेंटली जिसको इंडियन टेक्निकल स्टैंडर्ड ऑर्डर मिला है और अप्रूवल मिल चुका है directorate general of civil aviation के लिए, ताकि वो इंडिजीनियसली ब्लैक बॉक्सेस का निर्माण कर सकते हैं। आपने कई बार सुना होगा ब्लैक बॉक्सेस के बारे में। ब्लैक बॉक्सेस बेसिकली वो एक बॉक्स होता है जिसमें सब कुछ रिकॉर्ड होता है, चाहे वो वॉइस रिकॉर्डिंग हो, चाहे वो लास्ट जो बातचीत हुई है पायलट और को पायलट के बीच में, या फिर जहां से कंट्रोलिंग हो रही है, सब चीज़ें बताई जा रही हैं, उनके साथ जो बातचीत हो रही है वो सारी इसमें रिकॉर्ड होती है। तो कब जब भी कोई प्लेन क्रैश होता है तो हम यही कहते हैं ब्लैक बॉक्स से पता लग जाएगा कि किसकी गलती थी। तो इसका मतलब उसके अंदर कोई ना कोई बातचीत रिकॉर्ड हुई होगी, कोई ना कुछ जो है वो एक्टिविटी रिकॉर्ड हो जाएगी। तो ब्लैक बॉक्सेस अब इंडिया में बना करेंगे, बाहर से नहीं लिया करेंगे। और ये बनाएगा कौन? यहाँ पे बनाएगा ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो याद रख सकते हो critical flight characteristics audio environment record किया जाता है इन ब्लैक बॉक्सेस के अंदर, तो इसका निर्माण जो है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से किया जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस कंपनी का नाम बताना है रिसेंटली जिसने वर्ल्ड का first set of new generation high temperature super conducting magnet का निर्माण किया है ताकि फ्यूजन पावर प्लांट जो है वो उसमें टेस्टिंग की जा सके। मतलब high temperature super conducting magnets ताकि फ्यूजन पावर प्लांट की टेस्टिंग हो सके। और ये स्पेशली कौन सी कंपनी ने बनाया है? टोकामक एनर्जी लिमिटेड ने। आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। तो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड जो है वो लाइक रिक्वायर्ड होती हैं ताकि extremely hot positive charge hydrogen fuel जो है वो मैनेज किया जा सके, जिसके कारण जो है वो प्लाज्मा जो है वो कई बार बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, इवन सूरज से भी ज़्यादा गर्म हो जाता है, जिसके कारण क्लीन सस्टेनेबल फ्यूजन एनर्जी जो है वो निकलती है। तो इसलिए जो है वो इस high temperature super conducting magnet का निर्माण जो है वो किया गया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी स्पेस एजेंसी है रिसेंटली जिसने सोयुज एम एस twenty three spacecraft जो है वो लॉन्च किया है टू ब्रिंग बैक तीन astronaut stranded on the international space station. तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में तीन एस्ट्रोनॉट जो है वो फंसे हुए थे, तो इसलिए सोयुज एम एस twenty three spacecraft को भेजा गया ताकि उन तीन एस्ट्रोनॉट्स को लेके आ सकें, और ये किया है रॉसकॉस्मोस ने। आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। तो तीन एस्ट्रोनॉट जो फंसे हुए थे उनको निकालने के लिए ये किया गया है। तो तीन एस्ट्रोनॉट जो हैं वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जो है वो गए थे छः महीने के लिए सितंबर 2022 में, लेकिन उनका मिशन जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया क्योंकि उनका कूलेंट जो है वो लीक कर गया था, जिसके कारण जो है वो अब इस स्पेसक्राफ्ट को भेजा गया ताकि उनको वापस लेके आ सकें।
तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। I think video आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, टेलीग्राम चैनल है, लेकिन हर नोटिफिकेशन आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहाँ से ज्वाइन करें। Thank you guys, take care and bye bye.